हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Expert Study में। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं फाइनली बात करने वाला हूं आईटीआई कर रहे छात्रों के बारे में। फ्रेंड, आईटीआई कर रहे छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट्स dgt के तरफ से आया है, जो कि फ्रेंड मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड, इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा फ्रेंड कि मैं जो भी इस तरह का अपडेट्स लाऊंगा आप तक नोटिफिकेशन आसानी से मिलता रहेगा। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं आईटीआई वालों छात्रों के लिए क्या अपडेट्स हैं। राज्य के पौने दो लाख आईटीआई छात्र बिना परीक्षा के होंगे प्रमोट। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता होगा कि आईटीआई में दो बार एग्ज़ाम लिया जाता है, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर, यानी कि फाइनल एग्ज़ाम। तो फ्रेंड, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आईटीआई के प्रथम सत्र में पढ़ाई कर रहे पौने दो लाख छात्रों को सीधे दूसरे वर्ष में प्रमोट किया जाएगा। यानी कि फ्रेंड, यहाँ पे आपको फर्स्ट, फर्स्ट सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम देना था वो यहाँ पे देना नहीं होगा और आपको डायरेक्ट दूसरे वर्ष में प्रमोट किया जाएगा। यह निर्णय प्रशिक्षण महानिदेशालय dgt केंद्र सरकार ने कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए लिया है। इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया गया है। यानी कि फ्रेंड, ऑफिशियली इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार dgt के आदेश में कहा गया है कि सभी दो वर्षीय कोर्स के प्रथम वर्ष में पढ़ रहे छात्रों को trade theory, workshop calculation, employability skill की आगामी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट परीक्षा नहीं देनी होगी। यानी कि फ्रेंड, यहाँ पे आपको आगामी जो एग्जाम होने वाला था वह नहीं देना होगा। सीबीटी परीक्षा के लिए छात्रों द्वारा जमा की गई फीस को सेकेंड ईयर की परीक्षा फीस में समायोजित कर लिया जाएगा। यानी कि फ्रेंड, यहाँ पे देखिए, आपने जो एग्जामिनेशन फीस जो पे किया था वह सेकेंड ईयर में समायो-, समायोजित कर लिया जाएगा। प्रमोट हुए छात्रों के सेकेंड ईयर का क्लास तीन जनवरी से शुरू होगा। यानी कि फ्रेंड, यहाँ पे यह भी कहा जा रहा है कि प्रमोट हुए छात्रों के सेकेंड ईयर का क्लास तीन जनवरी से शुरू होगा। और देखिए फ्रेंड, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि कोरोना संक्रमण के खतरे के मद्देनज़र dgt ने जारी किया है यह आदेश। यानी कि कोरोना को देखते हुए यह आदेश dgt के द्वारा जारी किया गया है। परीक्षा कर रहे थे इंतजार, परीक्षा का कर रहे थे इंतजार, यानी कि किन किन छात्रों का यहाँ पे बेनिफिट होने वाला है। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे दो हज़ार अठारह से बीस सेशन और उन्नीस से इक्कीस के छात्र जो फर्स्ट ईयर के विषयों की सप्लीमेंट्री परीक्षा का इंतजार कर रहे थे, उन्हें भी उन विषयों में पास घोषित कर दिया जाएगा। यानी कि जो कैंडिडेट सप्लीमेंट्री एग्जाम का इंतजार कर रहे थे उन्हें भी पास घोषित कर दिया गया है और इन सभी विद्यार्थियों के राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रमाण पत्र के लिए फाइनल मार्कशीट में ट्रेड थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंक उन्हें इंजीनियरिंग ड्राइंग, प्रैक्टिकल और फॉर्मेटिव असेसमेंट में प्राप्त अंकों के आधार पर दिया जाएगा। तो फ्रेंड, यही वो अपडेट्स था आईटीआई वालों छात्रों के लिए। तो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही रखता हूँ, फिर मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और बात करेंगे फ्रेंड नेक्स्ट अपडेट की।